आ गए हैं Latest Voting Trends. कौन है नंबर वन पे, कौन है सबसे नीचे, किस तरीके से हुए हैं बदलाव, किस तरीके से परसेंटेज बदल रहे हैं इन कंटेस्टेंट के, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं मंदार और आप देख रहे हैं act Riders. बात की जाए तो छह लोग वहां पे Nomination में है। आज आखिरी दिन है यहाँ पे वोटिंग का। आज रात में वहां पे वोटिंग लाइन ऑफ हो जाएगी। आज दोपहर के बारह बजे तक की जो पोल है ये मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और देखते हैं भाई नंबर वन पे कौन है, कितने परसेंटेज के साथ है और लास्ट में जान शानू को भाई कितने परसेंटेज, देखना बहुत दिलचस्प है। चलिए बात करते हैं नंबर वन की। नंबर वन पे है रुबीना दिलाइक, जिनको मिले थर्टी टू प्रतिशत वोट्स। जी हां, बात की जाए तो कुल मिलाकर थर्टी टू प्रतिशत वोट्स के साथ वो नंबर वन पे बनी है। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे अभी भी जास्मिन भसीन है, जिनको मिले वहां पे छब्बीस प्रतिशत वोट्स और ये दोनों सेफ मोड में है, सेफ जोन में है, इनको कोई वहां पे हिला ही नहीं सकता। हालांकि वो दोनों बाहर जाने वाली थी नहीं। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे वहां पे इजाज खान। इजाज खान एक अलग तरीके की गेम खेल रहे हैं, लेकिन जैसे वो वहां पे रुबीना के साइड से खेले तो उनकी वोट्स की तादाद और भी ज्यादा बढ़ गई और वहां पर उनको मिले सोलह प्रतिशत वोट्स। नहीं तो ये कहीं ना कहीं कविता कौशिक इनके भी आगे जा सकती थी। नंबर चार पे है वहां पे कविता कौशिक, इनको है वहां पे पंद्रह प्रतिशत वोट्स, एक परसेंट वोट का डिफरेंस है, क्योंकि कविता कौशिक जो है वो भी एक अलग लेवल का गेम अपना दिखा रही है और अभी कैप्टनसी टास्क में बनी हुई है। बात की जाए तो वहां पे नंबर पांच और छह खतरे में दोनों भी है। ये मैं बताना चाहूंगा कि दोनों भी खतरे में है। नंबर पांच पे निकी तंबोली सात परसेंट वोट्स और नंबर छह पे वहां पे जान कुमार शानू को मिले वहां पे चार प्रतिशत वोट्स। इनके वोट्स में वहां पे जो है बढ़ोतरी हुई है कल रात से। अब क्या ये वहां पे उनका इमोशनल चीज दिखाने का मामला था या उसके बाद इनके वोट परसेंटेज बढ़े? अगर आज रात तक जान कुमार शानू के वोट्स और भी ज्यादा बढ़ गए तो वो निकी तंबोली को क्रॉस करके नंबर पांच पे आ सकते हैं भाई। तो क्या यहाँ पे जान शानू बाहर जाएंगे या फिर bigg Boss निकी तंबोली को बाहर निकालेंगे या फिर इन दोनों भी, क्योंकि ये दोनों bigg Boss के चहीते, इन दोनों को बचाकर कविता कौशिक जैसे डिजर्विंग प्लेयर को बाहर निकालेंगे। भाई ये देखना बहुत ही दिलचस्प रहेगा। आपका क्या है कहना, कौन जाना चाहिए बाहर, कौन रहना चाहिए घर में? कमेंट सेक्शन आप ही का है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। इस पर जो भी पक्की खबर आएगी मैं मंदार act Riders के जरिए आपको बताता ही रहूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए act Riders. धन्यवाद।